हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रत्ना और मेरी किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाकर रेडी करने वाले हैं tutti-frutti yummy cake, और वो भी पता है सूजी से।
ना तो इसमें मैदा है और ना ही चीनी। मैं इसमें सूजी और मिश्री यूज़ कर रही हूँ, जिससे ये पूरी तरह से हेल्दी केक है। तो टेस्ट भी और हेल्थ भी दोनों एक साथ।
बहुत यम्मी लग रहा है ना? तो आइए देखते हैं इसमें हम क्या ले रहे हैं। सूजी ले रहे हैं 150 ग्राम, मिश्री या फिर चीनी दोनों में से कोई एक चीज़ लेंगे 80 ग्राम, दूध लेंगे एक कप मिक्स करने के लिए, और tutti-frutti 100 ग्राम लेंगे। बटर यहाँ पर हम यूज़ कर रहे हैं थोड़ा सा ज़्यादा, 60 से 70 ग्राम। आप बटर की जगह घी भी ले सकते हैं या फिर रिफाइंड ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। बेकिंग सोडा लेंगे half teaspoon, baking powder half teaspoon, vanilla essence लेंगे 6 से 7 बूंद और केसर के धागे 10 से 12।
अब हम सबसे पहले मिश्री, बटर और हल्का सा दूध, इन तीनों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और हाँ फ्रेंड्स, मैं इस केक में बटर यूज़ कर रही हूँ अच्छी मात्रा में, और बटर में नमक होता है तो मैंने ऊपर से नमक नहीं डाला है। अगर आप रिफाइंड ऑयल या फिर घी यूज़ कर रहे हैं तो आपको आधी छोटी चम्मच नमक भी लेना है। अब इसे हम तब तक मिक्स करेंगे जब तक बटर मिश्री अच्छी तरह से दूध में मिक्स ना हो जाए। ये हो गया, मैं दिखाती हूँ। ये देखिए बहुत अच्छी तरह से ये मिक्स हुआ है। अब इसमें हम बाकी सभी चीज़ों को डाल लेंगे, सूजी को और दूध हम और इसमें ऐड करेंगे। तो दूध हमने डाल लिया, बेकिंग सोडा, बेकिंग पाउडर डाल लिया, वनीला एसेंस और कुछ धागे केसर का भी हम लेंगे। इससे हल्का येलो कलर बहुत ही सुंदर बना देगा इसको
और इसका फ्लेवर भी अच्छा होता है, लेकिन ये ऑप्शनल है। इसे हम बंद कर लेंगे और मिक्सी में इस तरह से मिक्स करेंगे। हम इसे मिक्सी में खूब अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए ये मिक्स हो रहा है। हम इसे एक बार देख लेते हैं। ये देखिए ये बहुत अच्छे से मिक्स हो रहा है, लेकिन हम इसे थोड़ी देर और मिक्स करेंगे फ्रेंड्स, क्योंकि हम इसे हाथ से आज नहीं करने वाले हैं मिक्स इस बैटर को। तो थोड़ी देर हम इसे और मिक्स करते हैं ताकि केक हमारा खूब फ्लफ़ी बने और टेस्टी भी। तो हमें इसे बहुत अच्छे ढंग से मिक्स करना है।
कुछ देर इसी तरह से मिक्स करने के बाद अब ये हो गया। मैं निकाल कर दिखाती हूँ इसकी कंसिस्टेंसी, क्योंकि इसका मिक्सचर थिक नहीं रहना चाहिए। सूजी है वो पानी को या दूध को सोखता है, तो इस तरह का हमें पतला ही बैटर रेडी करना है। अब इसमें हम tutti-frutti को मिला लेते हैं और इसे मिक्स कर लेते हैं। थोड़ा सा और मिला लेते हैं और ये रेडी है। अब हम कोई बर्तन लेंगे एल्युमिनियम का और इस तरह से घी या फिर रिफाइंड ऑयल चारों तरफ लगा लेंगे और एक बटर पेपर इसी के साइज़ का काट कर इस तरह से और इसके बीच में रख देंगे। इस तरह से बटर पेपर के सहारे केक बहुत ही आसानी से निकल जाता है बाहर। और इसमें हम केक का ये मिक्सचर इस तरह से डाल लेंगे और इसके ऊपर अब tutti-frutti ये इस तरह से डाल लेते हैं और थोड़ा सा इसे इस तरह से टैप कर लेते हैं ताकि ये सेट हो जाए अच्छी तरह से। और थोड़ा सा इसे हम और सजा लेते हैं tutti-frutti से ताकि ये देखने में भी उतना ही खूबसूरत हो जितना ये टेस्टी बनता है। ये रेडी है। अब हम चलते हैं कुकर की तरफ। तो कुकर लेंगे और इस तरह से उसमें कोई स्टैंड डाल देंगे या प्लेट को आप पलट कर भी रख सकते हैं। बग़ैर नमक के भी, बिना नमक के भी ये केक बन सकता है, इसलिए मैं आज यूज़ नहीं कर रही हूँ। तो इस तरह से स्टैंड रख कर गैस के फ्लेम को तेज़ रख के और इस तरह से सीटी निकाल कर ढक्कन का हम इसे बंद करके पाँच से सात मिनट तक प्री हीट करेंगे फुल फ्लेम पर। अब ये प्री हीट हो चुका है। अब हम इसके अंदर केक के कंटेनर को बड़े ही सावधानी से रखेंगे क्योंकि ये कुकर बहुत ही गर्म है, तो सावधानी बहुत ज़रूरी है। और इस तरह से फिर ढक्कन हम बंद कर देंगे और अभी शुरू में हम गैस के फ्लेम को बिल्कुल लो रखेंगे। फिर बीच में हम इसे पाँच से दस मिनट के लिए मीडियम आंच पे भी पकने देंगे। ये बेक हो रहा है और टोटल अभी पैंतीस मिनट हो चुके हैं। हम इसे खोल लेते हैं अब। ये देखिए, ये एकाएक खोलने से स्टीम इस तरह से हो गया। ये अब ठीक हो गया। ये बहुत अच्छी तरह से पक गया है। बहुत खूबसूरत केक रेडी हुआ है। कलर भी बहुत अच्छा आया है।
तो अब इसे हम चेक करेंगे। मेरे पास कुल्फ़ी का स्टिक रखा हुआ था, उसी से मैं चेक कर रही हूँ। ये बिल्कुल साफ़ निकल रहा है, यानी केक पूरी तरह से पक चुका है। इसमें अगर केक का बैटर लगा होता मतलब थोड़ा सा केक और बेक होता। फ्रेंड्स, आप इसे चाकू से भी चेक कर सकते हैं या किसी भी नुकीले चीज़ से चेक कर सकते हैं इसमें डालकर। तो ये ठंडा हो चुका है अब और मैंने इसे निकाल लिया है pressure cooker से। ये बहुत ही यम्मी केक बनकर रेडी हुआ है फ्रेंड्स, बहुत अच्छा। अब इसे हम किसी प्लेट में निकाल लेते हैं। तो इस तरह से मैं निकालती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी आसानी से ये निकल गया ना। बटर पेपर लगाने से बहुत फ़ायदा हो गया, बिल्कुल भी मेहनत नहीं करनी पड़ी। अब इसे हम इस तरह से पलट लेते हैं। ये देखिए, यम्मी यम्मी सा टेस्टी केक बिल्कुल तैयार है। अब इसे मैं काट कर दिखाती हूँ। ये देखिए कितना स्पंजी है ये। ये रहा दूसरा कट और ये देखिए बहुत टेस्टी। अब मैं थोड़ा सा खाने के लिए स्लाइस काटती हूँ। ये देखिए बहुत ही सुंदर है फ्रेंड्स, इसका जवाब नहीं, बहुत टेस्टी, बहुत अच्छा है ये, मुझसे रहा नहीं जा रहा है। ये देखिए कितना सुंदर कलर आया है, कितना सुंदर बेक हुआ है और उतना ही ज़्यादा ये टेस्टी भी है, बहुत टेस्टी है। हम्म, अमेजिंग, बहुत टेस्टी है फ्रेंड्स।
तो कैसी लगी ये आज की रेसिपी? उम्मीद करती हूँ आप लोगों को पसंद आई होगी। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। अगले वीडियो में अगले रेसिपी के साथ फिर से मिलूँगी। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। Bye bye.